नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मैथ हैन मैजिक ट्री यूटूब चैनल पे दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे माइन्ड रिडिंग का ट्री अगर आपको लग रहा होगा कि आपका दिमाग हम इस वीडियो में पढ़ने वाल कोई भी अगर ट्रीक है माइन्ड रिडिंग का तो वह केबल ट्रीक होता है और धोखा होता है आप सच में किसी अंजान विक्ति का दिमाग नहीं पढ़ पाएंगे बस एक अनुमान लगा सकते हैं और आज का जो यह माइन्ड रिडिंग का ट्री हम आपको दिखाने जा रह कितना जान के लिए है कि दो दान टूटा है और आगे के पलनान और भी दान तोरना है बस यही और भी बाद नहीं नहीं टूटा तकलीफ हुआ था से टकलीफ बैए टल टेते तब हो तोड़ स्विया ट्रिक सुरू करते है आज का यह जादू तो दोस्तों के इसमें से कोई एक तास को आप देख लिए आच केमरा में दिखाईजी है अब इसे वापस अब यहां पर डाल दे रहा है ऑके अब मैं आपके तास का पता लगाऊँगा कि आपका तास कौन सा था इसमें आप जादू कर दे रहे हैं आबरा का दाबरा गिली गिली छूँँग अब देखिए इसमें मैजिक हो चुका है अब आपका पत्ती बाहर आएगा और देखिए कहां है ओहो सब तास का पत्ती नेची के तिरफ अपना फेस किये हुआ है और एक ही पत्ता ऐसा है जिसका फेस उपर है क्या आपका यही तास था क्या नहीं यह नहीं था ओहो चलिए इससे हम पूछते हैं इसमें कॉल लगा रहे हैं ओके कॉल लग गया है हलो अचा अचा अभी देखते हैं यह बोल रहा है कि चौथे नंबर पर यहां से आप गिंती कीजिए चलिए इसको यहां पर लाते हैं और गिंती कर रहे हैं एक दो तीन और यह है चार क्या यही था यही था दो काला पान का यहीथा नितीच ऑख क्यानी दोस्तों कैसा अच्छा लगा है अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा और कमेंट करके बताईएगा कि आपको काड का मेजिक कैसा लगता है तो दोस्तों इस जादू को दिखाने के लिए आपको पहले से सेटिंग करना पड़ेगा इसके बाद ही इस जादू को आप अच्छी तरह से दिखा सकते हैं तो पहले से क्या सेट करना पड़ता है उसे आप देखिए यहां पर क्या करेंगे जैसे कि माल लीजिए हमें तीसे नमबर पर कार्ड को निकालना है तो यहां पर तीन नमबर का कोई भी कार्ड लेंगे इंट का तिग्गी है और इसके बाद इसे यहां पर ऐसे डाल देंगे सबका फेस नीचे है और इसका फेस ऐसे उपर करके हाँ पर डाल देंगे और यह तीन नमबर का काड है इसलिए यहां से दो तास उठाएंगे और इस दोनों पत्ती को यहां पर नीचे की तरफ फेस करके इसे डाल देंगे ऐसे आप देख लिए यहाँ पर सभी का नीचे की तरफ फेस है और तीन नमबर पर हमें कार निकालना है इसलिए इसे उपर कर दिये इसका फेस और बागी इस दोनों तास का नीचे फेस कर दिये अब दर्सक को यहां से कहेंगे कि कोई एक तास का पत्ता आप निकालिए मालीजिए कि वह इस तास के पत्ते को चुना यह लाल पन का नहला है अब इसे देखेगा कुछ लोग को दिखाएगा और यहां पर डाल देगा और इस पत्ति को सिधा हम यहां से इसे छोड़ देंगे अब यहां पर कुछ आप सफल भी कर सकते हैं जैसे हिंदू सफल और आपको इतना दिहान रखना है कि जो कार्ड सेट किये हुए हुआ हुआ मिक्स नहों थोड़ा सा यहां से आप इसे ऐसे मिला कर और फिर आप कहिए कि इसमें हम जादू कर रहे हैं और कुछ मंत्र पढ़ किसे टेबल पर फ्यलाइए और फिर देखिये आप कि ओंकार को यहां पर दिख रहा है कि अब दिख Rashad को हम ऐसा कहते तीन नमबर गिंती करेंगे एक, दो और फिर एक तीन, तो यही कार था, लाल पान का नहला, ज़रा एक बार और गौर से समझे, जैसे मान लिजिए आपको पांचमे नमबर पर कार्ड निकालना है, तो यहां से हम पांचमे नमबर का कोई भी एक कार्ड ले लेंगे, ले लिए और इसके बाद हमें यह पांचमा नमबर इसलिए हमें अब चार पत्ता का ज़रूरत है, एक, दो, तीन, चार, ओके, अब क्या करेंगे कि यह जो कार्ड है, इसका फेस अभी नीचे है, अब इस पांचमे नमबर के कार्ड को यहां पर ऐसे डाल देंगे, और यह जो कार्ड है, यह चार कार्ड इसे यहां पर ऐसे डाल देंगे, ओके, अब क्या करते हैं कि यहां से आप कोई एक पत्ता निकालेंगे, अब इसमें से कोई एक पत्ता निकालेंगे, दरसक, अब माली जी इस पत्ते को यहां से निकाले, ठीक है, क्योईन है, इसे यहां पर डाल दिये, जैसे ही यहां पर इसपत्ती को डाले है अब जो चार कार्ड हम नीचे डाले थे अब पांचमें नमबर का causingot हमें चुना है इसलिए अब यह पांचमें नमबर हो गया है अब इसे यहां पर ऐसे छोडेंगे छोडेने यहां पर आप ऐसे सफल किजिए कि वह जो काड आप डाले हुए है वह इधर उधर ना हो अब कहिए कि इसमें जादू किए और देखिए आपका काड कहा है अब दर्सक को ऐसा कहें कि देखिए यहीं काड है आपका वो कहाएगा नहीं यह नहीं काड है तो आप कॉल लगा कर पूछ लेते हैं और यह बताते हैं आपकी पांचवे नंबर पर बोलता है निकालने के लिए पांचवे नंबर का काड निकाल यह एक दो तीन चार और फिर यह हैं पांच तु दोस्तों हैनक कमाल का जादू मिलेंगे नए वीडियो में तब तक लिए आगा दिए नमस्कार